फरवरी माह शुरू होने के साथ जल संकट की समस्या भी शुरू हो गई है। पारशिवनी तहसील जो कि कन्हान नदी के किनारे बसी हुई है, उस कन्हान नदी की हालत एकदम दयनीय हो गई है और कन्हान नदी कन्हान में ही नाले के रूप में दिखाई देने लगी है। कन्हान नदी की यह हालत हो गई है कि कन्हान नदी कुछ स्थानों पर तो तालाब की तरह दिखाई देने लगी है। इसी कारण कन्हान नगर परिषद के द्वारा नागरिकों को दो या तीन दिन की आड़ में पानी की आपूर्ति की जा रही है, जबकि कन्हान नगर परिषद की ओर से 2017 से प्रस्तावित 14 करोड़ की लागत से बनने वाला फिल्टर प्लांट अभी भी पानी फिल्टर करने में वर्षों का समय लेने वाला है। कन्हान नगर परिषद का सबसे बड़ा अजूबा तो यह हुआ है कि कन्हान नगर परिषद 14 करोड़ की लागत से फिल्टर प्लांट तो बनवा रही है, लेकिन फिल्टर में पानी देने के लिए कुएं का कहीं भी अता पता नहीं है, जबकि पानी फिल्टर करने के लिए लगने वाली मशीनों के साथ ही फिल्टर प्लांट की इमारत भी पाँच वर्ष होने के बाद अभी तक पूर्ण नहीं हो पाई है। यही कारण है कि कन्हान नगर परिषद के नागरिक कन्हान नदी के किनारे रहकर भी आने वाली गर्मी में भयानक जल संकट की ओर बढ़ रहे हैं और कन्हान नगर परिषद आंख मूंद कर बैठी है, जिसके कारण गर्मी के मौसम में कन्हान नगर परिषद पानी के टैंकरों का सहारा लेकर ही नागरिकों की पानी की प्यास बुझा सकती है।
2017 में फिल्टर प्लांट का प्रशासकीय मंजूरी मिली थी। उस समय से का कार्य चालू हुआ है, मगर आज पूरा पाँच साल कंप्लीट होते आ रहा है, मगर आज भी इसका कार्य पूर्ण नहीं हो रहा है। और देखा जाए तो दो तीन सालों में फिल्टर प्लांट का काम हो सकता है, मगर सबसे बड़ी समस्या हम लोग के सामने आई है कि फिल्टर प्लांट के लिए कुआं चाहिए, जो आज भी यहाँ नहीं है। आज भी इसका कोई प्रस्ताव नहीं है, प्रावधान नहीं है कि पानी कहाँ से आएगा फिल्टर में। ये एक बड़ी समस्या सामने दिख आ रही है।
नगर परिषद अंतर्गत येणाऱ्या सर्वच्या सर्व प्रभागामध्ये पाण्याची समस्या कमीत कमी पुष्कळ जुनी असून या प्रभागाचा नंबर सातचा मी रहिवासी असून नदीच्या काठालाच आमचा प्रभाग असून असूनही या प्रभागामध्ये आतापर्यंत महिलांना सकाळी पाच वाजता उठून या पाण्याचा वापर करून घ्यावा लागतो. तर त्या महिलांची झोपही होत नाही आणि नदीच्या काठी असलेल्या गावालाही एवढ्या पाण्याची एवढी गंभीर समस्या कशी काय? नगर परिषद प्रशासन काय करत आहे? याचाच मला सवाल आम्ही मी या, या संदर्भात मी पत्रही नगर परिषदेला दिलेले आहे. परंतु याच्यात कोणीही दखल घेता न घेता राजकीय पोळ्या भाजण्याचं काम सुरू आहे.
पानी की समस्या को लेकर अभी फरवरी महीना चल रहा है तो नगर परिषद नगर परिषद प्रशासन दो दिन के आड़ में पानी दे रहा है। अभी अगर मार्च अप्रैल में लोगों के यहाँ कूलर और पंखे चालू हो जाएंगे, जिसके लिए पानी की आवश्यकता रहेगी, तो नगर परिषद सही में पानी दे सकेंगी क्या? कन्हान नदी के, कन्हान गांव को कन्हान नदी के किनारे बसाने के बाद भी पानी के लिए तड़पना पड़ रहा है। यह नगर परिषद की बहुत बड़ी समस्या है।
दो साल पहले इधर आठ इंच पाइप डाले हुए थे और वहाँ से इधर जॉइंट किए, वो ढाई इंच पाइप में पानी बरोबर आता नहीं। दिन एक दिन में के बाद नल आता है और पानी बरोबर आता नहीं।